हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं अपने नए चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है इंटरव्यू, Skill Resume एंड एप्लीकेशन। दोस्तों इससे आपके एग्जाम में जो है क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है ना। एंड दोस्तों ये जो टॉपिक है ऐसा कोई खास टॉपिक नहीं जो कि आपको नहीं पता है, बट एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता तो हम लोग कैसे करेंगे इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों meaning and definition of interview. Interview की दोस्तों डेफिनेशन क्या होती है, मीनिंग क्या होता है, लोगों आपने सुना तो होगा इंटरव्यू, ये होता क्या चाहिए आज इसको समझते हैं, ठीक है। The word interview has been derived from the French word interviewer. It suggests a meeting. ये दिखाता है, इसका मतलब होता है कि मीटिंग हो रही है बिटवीन दी टू पर्सन, दो लोगों के बीच में, to get a view of each other, जिसे एक दूसरे का व्यू जान सकें, उनकी थिंकिंग कैसी है वो जान सकें, इसको बोलते हैं इंटरव्यू। देखो कितना मस्त यहाँ पे आपको बताया गया है, ठीक है। दे मीट ईच अदर, जहाँ पे लोग एक दूसरे से मिलते हैं, टू ऑब्टेन स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, जिससे कि भैया हमको स्पेसिफिक सामने वाले के बारे में कुछ खास इंफॉर्मेशन मिल सके क्वेश्चंस की मदद से। हम उससे क्वेश्चन पूछेंगे वो जवाब देगा। एंड इंटरव्यू एक इंटरनल पार्ट होता है बिजनेस के एक्टिविटी का, किसी भी बिजनेस का अंदरूनी पार्ट होता है। Interview are conducted for various reason, ये बहुत सारे रीजन के कारण कंडक्ट किया जाता है, इंक्लूडिंग सिलेक्शन ऑफ पर्सन, किसी को हमको सेलेक्ट करना है नौकरी के लिए, ठीक है ना। ओके दोस्तों इंटरव्यू होता क्या है, एक टाइप की मीटिंग होती है जहाँ दो लोगों के बीच में, दो या दो से अधिक लोगों के बीच में हो सकती है, जहाँ पे सामने वाले का व्यू जानना होता है हमको, या फिर हमको उसके बारे में कोई स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन जाननी होती है, हम उसे क्वेश्चंस की मदद से उससे इन्फॉर्मेशन जानते हैं। एंड ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे अगर हमको किसी को नौकरी पे रखना है तो इसके लिए एक एग्जाम्पल दिया गया है। इंटरव्यू और भी रीजन से होते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि इंटरव्यू केवल लोगों को नौकरी पर रखने के लिए होता है, किसी भी टाइप की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए भी इंटरव्यू होता है, ठीक है। यहाँ पे डेफिनेशन दी गई, आप अपने हिसाब से डेफिनेशन याद करो जो भी आपको अच्छी लगती है। अब यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जाती है कि कितने कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स होते हैं। पाया interview is connected to fulfil a particular objective, हम लोग किसी न किसी ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए इंटरव्यू करते हैं। And both party interviewer and the person appearing for the interview are well aware of the objective. And interview लेने वाला और इंटरव्यू देने वाला दोनों को ऑब्जेक्टिव बारे में अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। प्रायर प्रिपरेशन और प्रायर प्रैक्टिस, ठीक है ना, of this event is necessary for both party. Interview देने से पहले या फिर लेने से पहले प्रायर प्रिपरेशन, पहले तैयारी कर लेनी चाहिए, ठीक है ना। और इंटरव्यू आए प्री डिटरमाइंड, सारे इंटरव्यू प्री डिटरमाइंड पहले से डिसाइड किए जाते हैं, ठीक है ना। It is necessary to have a small numbers of both party, but it is necessary to have a small numbers in both party, but generally a person appearing for interview must face more than one interview है। भैया कोशिश करनी चाहिए कि कम से कम इंटरव्यू में लोग हों, बट दोस्तों हो सकता है कि इंटरव्यू देने वाला एक से ज़्यादा इंटरव्यूअर को फेस कर करेगा, ठीक है ना। आपका इंटरव्यू एक से ज़्यादा लोग ले सकते हैं, बट इंटरव्यू एक टाइम पे एक ही योग देता है, ठीक है।
There is a transparent communication, और आपके बीच में ट्रांसपेरेंट communication होगा, ठीक है ना, जिससे आप कोई एंड आपकी इन्फॉर्मेशन क्या बोलते हैं, देखो but this communicated information may or may not be keep confidential, हो सकता है कि आपकी इन्फॉर्मेशन बाहर बता दी जाए, बट दोस्तों ये कॉन्फिडेंशियल नहीं होती कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे, ठीक है ना। ओके, ये आपके सारे के सारे फीचर्स हो गए। अब ऑब्जेक्टिव ऑफ इंटरव्यू, इंटरव्यू के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, इंटरव्यू के ऑब्जेक्टिव क्या क्या होते हैं यहाँ पे देखते हैं। तो interview concerning employment are connected for the selection of suitable person, हम लोग बिजनेस में नौकरी पर रखने के लिए इंटरव्यू करते हैं। This interview are generally based on educational qualification, ये आपके क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के हिसाब से होता है, ठीक है। कॉर्पोरेट या फिर company conduct interview for a periodic appraisal of the employee, कुछ कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को प्रमोट करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, उनके क्या बोलते हैं अप्रेजल के लिए इंटरव्यू करती हैं एंड जो उसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको प्रमोट कर देते हैं। एग्जिट इंटरव्यू, भैया ये एग्जिट इंटरव्यू क्या होता है, are conducted to find out the reason for leaving the organisation. जब एक बिजनेस क्या बोलते हैं कोई बंदा कोई एम्प्लॉय नौकरी छोड़ के जाता है तो वो नौकरी छोड़ के क्यों जा रहा है, उसका भी इंटरव्यू होता है जिसको एग्जिट इंटरव्यू बोलते हैं, ठीक है ना, जिससे हमको पता चल सके उसके बारे में। Company personnel are interview to get information about the employee working, कि भैया एम्प्लॉय का वर्किंग कैसा है, वर्किंग कंडीशन कैसी है, बिजनेस कैसा है, ठीक है। Journalist and media personnel conduct interview, जो जर्नलिस्ट होते हैं, पत्रकार, मीडिया पर्सनल, जो मीडिया के आदमी लोग होते हैं, इंटरव्यू करते हैं of a particular person to convey, जिससे कि उसका आइडिया जान सकें, ठीक है ना। ओके, जब भी चुनाव आता है तो चुनाव में लोगों का इंटरव्यू होता है कि भैया कौन जीतेगा कौन हारेगा, इसको यहाँ बताया गया है। Higher education professional institute interview the applicant for admission to specific courses, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेजेस आपका एडमिशन के लिए इंटरव्यू लेते हैं, ठीक है ना। ओके, ये भी हो गया। अब दोस्तों कितने टाइप्स के इंटरव्यू होते हैं आपके एग्जाम में, ये क्वेश्चन तो पुट करेगा ही करेगा कि कितने टाइप्स के इंटरव्यू होते हैं। मीनिंग पढ़ा, फीचर पढ़ा, ऑब्जेक्टिव पढ़ा, अब टाइप्स पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है ना। तो इंटरव्यू जो है एट टाइप्स के होते हैं, आठ प्रकार के इंटरव्यू होते हैं। Employment interview, orientation related, counselling related, work performance related, appraisal जिसको बोलते हैं, company related, modification related, exit related, collection of information related. तो इससे ज़्यादा टाइप्स भी हो सकते हैं, बट यहाँ पे इतने ही आपको पढ़ने हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका एक चार्ट बनाया गया जिसको आप लोग देख के समझ सकते हो, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों देख हो कि एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू क्या होता है, जहाँ पे आपके नौकरी पे आपको रखने की इंटरव्यू होता है। ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है, जहाँ पे आपको कंपनी के लोगों से न्यू एम्प्लॉय को बिजनेस में मिलवाने के लिए होता है, ठीक है ना। काउंसलिंग रिलेटेड, जहाँ पे आपकी कोई प्रॉब्लम है करियर के रिलेटेड, जहाँ पे आपकी काउंसलिंग की जाती है, आपके सारे सवालों के जवाब दिए जाते हैं। अप्रेजल, आपके काम के परफॉर्मेंस को चेक करने के किया जाता है। कंपेन, अगर अभी कोई कंपेन है उसका इंटरव्यू होता है बिजनेस में कंपेन चेक करने के लिए। मॉडिफिकेशन, मॉडिफिकेशन करने के लिए इंटरव्यू होता है, भैया मॉडिफिकेशन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एग्जिट, जब कोई नौकरी छोड़ के जाता है तो उसका इंटरव्यू होता है कि भैया क्यों छोड़ के जा रहे हो, क्या रीज़न है, क्या दिक्कत है, या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर हमको कलेक्ट करनी है तो उसका इंटरव्यू होता है। आपके माइंड में इंटरव्यू वो भी आया होगा जो लोगों का होता है, बट हम लोग पढ़े हैं business communication, तो यहाँ पे हम लोग बिजनेस में जो भी इंटरव्यू होते हैं उसकी बात करेंगे। तो माइंड में अपने टॉपिक को रखो हमेशा, वरना इंटरव्यू पढ़ते ही कहीं और मत घुस जाना, ठीक है। ये हो गया। अब दोस्तों स्ट्रक्चर ऑफ इंटरव्यू, इंटरव्यू जब भी होता है तो उसका स्ट्रक्चर, ढांचा कैसे होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे इंटरव्यू करवाया जाता है, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है ना। हर चीज़ का एक तरीका होता है, उस इंटरव्यू लेने के स्टार्टिंग से हम उससे कुछ भी नहीं पूछ सकते हैं, प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है। In such event there is a very defined structure of the interview, proper defined structure होता है। And interview is a formal communication, यहाँ पे फॉर्मल तरीके से बात करनी है, यहाँ पे आप इनफॉर्मल तरीके से बात नहीं कर सकते हो। इसका ऑब्जेक्टिव होता है, इसका ऑब्जेक्टिव एंड आउटकम दोनों पार्टी को पता होना चाहिए कि उद्देश्य क्या है, क्यों इंटरव्यू हो रहा है, एंड इसका नतीजा क्या निकलेगा, दोनों पार्टी को पता होना चाहिए। Both the party have to be careful in following the situation, दोनों को ध्यान रखना चाहिए सिचुएशंस के अंदर। ओपनिंग कैसे करनी है, बीच में क्या पूछेंगे, क्लोजिंग कैसे करनी है, ठीक है ना, ओके, ये सब बातें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पे ध्यान दो, ओपनिंग मतलब कि इंट्रोडक्शन पहले होगा, फिर ऑब्जेक्टिव बताया जाएगा, फिर to strike a rapport with the interview and making him react, उसको रिएक्ट किया जाएगा, भैया आप टेंशन ज़्यादा ना लो। To make the atmosphere comfortable, भैया एटमॉस्फेयर को कंफर्टेबल और रिएक्ट बनाएंगे, वरना अगर कंफर्टेबल नहीं होगा तो बायस्ड होकर इंटरव्यू देगा। मिडिल ऑफ the body में क्या होगा, objective of the exchange of communication की इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन एक्सचेंज होगा। पॉइंट वाइज डिस्कशन, एक एक पॉइंट के ऊपर डिस्कशन होगा, पॉइंट्स आप पहले से नोट करके रखे होगे। To listen carefully with patience, आप इंटरव्यू से सुनोगे उसका जवाब केयरफुली ध्यान से, आई कॉन्टेक्ट होना बहुत जरूरी है इंटरव्यू के अंदर, ठीक है ना। अब दोस्तों इसको दोनों साइड से सोचो, इंटरव्यू लेने वाले के साइड से और इंटरव्यू देने वाले के साइड से, ठीक है ना। To answer the question carefully, देखो ये किसके साइड से होगा, इंटरव्यू देने वाले के साइड से, बिना हेजिटेशन के आंसर दो। To concentrate on the subject matter, अपने सब्जेक्ट पे फोकस रखो। बी वे ऑफ बैरियर, भैया बहुत से बैरियर्स होंगे, बाधाएं होंगी कम्युनिकेशन में, उसको ध्यान रखो। To provide explanation if necessary, अगर आपको किसी चीज़ के ऊपर एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत है तो वो भी दो। फिर क्लोजिंग कैसे करना है, to give last touch to discussion, अपने डिस्कशन को लास्ट टच, जो मैं आखिरी में ये पंक्तियाँ कह के अपने हिंदी में कुछ वो कहते नहीं है कि मैं इन पंक्तियों को कह के अपने बात को ख़त्म करना चाहता हूँ, तो लास्ट में आप कैसे डिस्कशन को ख़त्म करते हो, अपना ओपिनियन दो। Avoid abrupt closing of interview, बीच में इंटरव्यू को मत छोड़ना, ठीक है ना। To close the interview with favourable comment, last में फेवरेबल पॉजिटिव चीज़ बोल के इंटरव्यू को खत्म करना चाहिए। एंड लास्ट में थैंकिंग करो and to confirm the necessity of such interview, बताओ कि इसकी क्या क्या नेसेसिटी है, क्या क्या किससे किससे इसको फायदा हो जाएगा, ठीक है। अब how to conduct interview, interview कैसे किया जाता है, how to conduct the interview, यहाँ पे चाहिए हम लोग देखते हैं। बहुत सिंपल सा चीज़ है, ऐसा कुछ खास नहीं कि आपको नहीं पता होगा, ठीक है। तो भैया सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखते हैं, एक सेकेंड, सबसे पहले क्या होता है, first the interviewer should make a plan for the whole event, proper उसको इवेंट का प्लान करना पड़ता है कि क्या क्या करना है। Generally interviewer gets impatient to give answer, interviewer जो होता है वो इम्पेशेंट होता है कि आंसर देने के लिए और सुनने के लिए। So it is necessary to create a एमिकल एंड रिलैक्स एटमॉस्फेयर, एक एटमॉस्फेयर देखो कभी कभी इंटरव्यू के टाइम पे झगड़े भी हो जाते हैं, वाद विवाद हो जाते हैं, तो वो सब चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए, इम्पेशेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। और कंसंट्रेट करना चाहिए अपने टॉपिक या सब्जेक्ट के ऊपर, और गलत जवाब या फिर नहीं होना चाहिए, ज़्यादा फ्रेंडली ओवर फ्रेंडली भी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। एंड इंटरव्यू लेने और देने वाले का बैकग्राउंड आपको जरूर से पता होना चाहिए कि आप किस तरह से उससे क्वेश्चन पूछ रहे हो, जिससे कि कोई पर्सनल क्वेश्चन ना हो जिससे कि उसको हार्म हो सके। Interviewer should not ask irrelevant question, बेफालतू का क्वेश्चन नहीं पूछना है, ठीक है। टीवी में जो आप लोग देखते हो ना कि आप किस धर्म के हैं, किस जाति के हैं, ये सब क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए, इररिलेवेंट क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, केवल टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन होना चाहिए। Ask question related to subject matter, केवल सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछो। एंड माहौल आपका फेवरेबल होना चाहिए, अनफेवरेबल नहीं होना चाहिए। Some interviewer have habit of talking too much, कुछ लोगों की बेफालतू की बात करने की आदत होती है। It is as if their objective is not to know about the interviewee, क्योंकि उनका मकसद इंटरव्यू करना ही नहीं होता है, उनका मकसद बस टाइम पास करना होता है। तो ऐसा मत करना, नहीं करना चाहिए अपने को, ठीक है ना, जिससे कि वो टाइम से इन्फॉर्मेशन दे सके, ठीक है। Interviewer should conduct the whole interview as per pre determined plan, आपको प्लान के हिसाब से इंटरव्यू करना चाहिए। Some interview are unsuccessful because the interviewee does not listen carefully, कुछ लोग ध्यान से सुनते ही नहीं है इंटरव्यूई, इसलिए वो अनसक्सेसफुल माने जाते हैं। तो इंटरव्यूअर दोनों को कंफर्टेबल होना चाहिए और सच में इन्फॉर्म एक दूसरे को सुनना चाहिए, ठीक है। In a single person interview eye contact is significant, जब भी आपका सिंगल पर्सन इंटरव्यू हो रहा है तो आई कॉन्टेक्ट बहुत जरूरी होता है, क्योंकि आपका मूड कैसा है, आप स्माइल, आप हंस रहे हो, आप शर्मा रहे हो, आप घबरा रहे हो, ये पता चलता है, आपके गेस्चर से पता चलता है, आपके बॉडी मूवमेंट से पता चलता है। Interviewer must respect the feeling and emotions of interviewee, भैया इंटरव्यू लेने वाले को फीलिंग और इमोशंस की ध्यान रखनी चाहिए इंटरव्यूई के, कुछ ऐसी कभी भी सिचुएशन आ जाती है। Interviewer should collect all the possible information during the interview, interviewer को सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना होता है इंटरव्यू के टाइम पे। The principle of be concise should be followed, मतलब कि कंसाइज का मतलब होता है चीज़ों को संक्षिप्त फॉर्म में समझना चाहिए, बेफालतू का चीज़ों को लंबा नहीं करना चाहिए, कम से कम समय में टाइम के अंदर चीज़ों को कंप्लीट करना चाहिए, ओके। अब एक अच्छे या फिर सक्सेसफुल इंटरव्यू के क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, ये पॉइंट्स में याद कर लेना सीधे। तो पहला है भाई साहब अपना रेडी फॉर इंटरव्यू, पे इंटरव्यू के रेडी हो, ठीक है ना, ओके। चीज़ों को अपने टॉपिक को देखो क्या है, okay. The candidate should have all the relevant information about the post और position for which he applied, आपने किस पोजीशन के अप्लाई किया आपको पता होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बस पहुंच गए वहां पे इंटरव्यू देने के लिए, आपको इंटरव्यू देने से पहले सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अपीयरेंस, आप दिख कैसे रहे हो, ठीक है ना, फॉर्मल ड्रेस में हो कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Effective use of body language, अपने बॉडी लैंग्वेज का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है ना। बॉडी लैंग्वेज मतलब होता है आपके चलने का तरीका, बैठने का तरीका, वो आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को दिखाता है, आपका पोस्चर, बैठने का तरीका, कहीं टेक के बैठे हो, कैसे बैठे हो, वो सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Complete and correct answer to every question, भैया किसी भी क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दो, कंप्लीट आंसर देना चाहिए, आधा अधूरा नहीं देना चाहिए। If the candidate is not given in a position to give correct answer, he should not lose his confidence. अगर नहीं दे पाया आंसर तो कॉन्फिडेंस को मत खो, बट गलत आंसर या फेक आंसर मत देना चाहिए, अपनी ईमानदारी पे भरोसा रखो।
The candidate should be polite, आप पोलाइट हो, बेफालतू का एटमॉस्फेयर को फेवरेबल अच्छा रखने की कोशिश करो, ठीक है ना। Candidate should give a precise answer, answer precise तो अवॉइड अननेसेसरी टॉकिंग, बेफालतू का बात मत करो, ठीक है ना। ओके, अपने इंटेलिजेंट को वहाँ पे शो करो, अपने नॉलेज को वहाँ पे दिखाओ। अवॉइड क्रिटिसिज्म, बेफालतू की बुराई नहीं करनी चाहिए, किसी को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, अपने पुराने एम्प्लॉयर को, नौकरी देने वाले को बुरा भला नहीं करना चाहिए, ठीक है। एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड, भैया अपना सम्मान और रिस्पेक्ट दिखाना चाहिए इंटरव्यूअर के सामने, ठीक है ना। इंटरव्यू जो कि आप देख दे, दे आए हो। Interviewee should not hesitate to ask information, किसी भी चीज़ को पूछने की हेजिटेट मत करो, सामने से आप आराम से पूछ सकते हो, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों ये मॉक इंटरव्यू क्या होता है, चलो मॉक इंटरव्यू भी देखते हैं हम लोग। ये मॉक इंटरव्यू क्या होता है, ठीक है। जब हम लोग एक्चुअल इंटरव्यू देने जाते हैं उसके पहले इंटरव्यू की प्रैक्टिस करते हैं, उसको बोलते हैं मॉक इंटरव्यू। जब भी आईएएस का एग्जाम होता है और इंटरव्यू होने वाला होता है तो बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट मॉक इंटरव्यू करवाते हैं। एक्चुअल इंटरव्यू की तरह आप एक्चुअल सिचुएशन में जैसा इंटरव्यू होता है ना वैसे ही इंटरव्यू करवाते हैं, जिससे कि कॉन्फिडेंस आ सके और एक्चुअल इंटरव्यू में हम लोग सही से परफॉर्म कर सकें, इसको बोलते हैं मॉक। या फिर मॉक टेस्ट होता है ना, mock test, pre board exam, pre board exam क्यों देते हैं कि एक्चुअल एग्जाम में बैठने से पहले हम लोग तैयारी अच्छे से कर सकें। तो mock interview refer to creating actual situation of interview, which means having a dress, वैसे ही ड्रेस पहनना है, वैसे ही इंटरव्यू होगा, प्रॉपर इंटरव्यू का आप रिहर्सल कर लो। Thus mock interview is a sample और एक्चुअल इंटरव्यू, ठीक है ना। In other words understand the actual interview, a mock interview is organise and conducted किया जाता है, ठीक है। अब दोस्तों selecting a proper place, proper जगह होनी चाहिए इंटरव्यू की, जहाँ पे डिस्टर्बेंस ना हो, कोई दिक्कत ना आए, ठीक है ना। वेटिंग रूम होना चाहिए प्रॉपर हर जगह पे, इंटरव्यू कैन जहाँ पे वेट कर सके कंफर्ट के हिसाब से, मैगजीन रखी होनी चाहिए वहाँ पे, न्यूज़पेपर होना चाहिए, प्रॉपर सब कुछ होना चाहिए। आफ्टर सेटिंग अ सूटेबल जगह चूज करने के बाद में mock interview, a second phase is to be make preparation for interview. आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए, कुछ बातों को ध्यान में रखना कि भैया कब मॉक इंटरव्यू होगा, उसको नोटिफाई करना चाहिए, कितनी टाइम लिमिट होगी एंड कौन लेगा इंटरव्यू एंड किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। एंड इन्फॉर्मेशन को फ्यूचर में कैसे यूज़ किया जाएगा, ठीक है ना, क्या वो वीडियोग्राफी वहाँ पे होगी कि नहीं होगी, and how we are going to compare the mock interview and अपने मॉक इंटरव्यू को एक्चुअल से कंपेयर हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। द, क्योंकि देखो एक इंटरव्यू दो इंटरव्यू देख के इंसान को कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। The list of interview should be prepare in advance, question को पहले से एडवांस करियो, कितने लोग इंटरव्यू देंगे पहले से पता होना चाहिए, सब कुछ एडवांस में, टाइम, जगह, पेस, इन्फॉर्मेशन, इंटरव्यू देने वाला सब कुछ एडवांस में करना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ बताया गया कंडक्ट कैसे करना है इंटरव्यू, मॉक इंटरव्यू कैसे करवाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है कि कंडक्ट कैसे करवाया जाता है, आपके एग्जाम में मॉक इंटरव्यू को कंडक्ट कैसे करवाते हैं ये नहीं पूछेगा भाई साहब, ठीक है ना। How to conduct a mock interview ये आपको नहीं पूछेगा। अगर आपको पढ़ने की इच्छा है तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, इस बुक के अंदर मैंने सारे नोट्स को डाल दिया, जैसे कि आप चाहो तो एक्स्ट्रा पढ़ सकते हो, बट पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
तो यहाँ बताया गया है, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछने वाला है कि how to conduct a mock interview, ठीक है, ओके। आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, मतलब कि एक एग्जाम्पल दिया गया है। अब CV, resume, meaning of CV क्या होता है, सीवी क्या हो, रिज्यूम क्या हो, या फिर करिकुलम विटाए। दोस्तों क्या होता है, जब भी आप नौकरी पे कहीं जाते हो तो आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन होती है, आपका नाम, पता, एड्रेस, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपकी हॉबी, आपका एक्सपीरियंस, आपके सर्टिफिकेट्स, आपकी डिग्री, सब कुछ आपके रिज्यूम में होता है। तो ये होता क्या है, आज इसको पढ़ते हैं, जिसको हम लोग सीवी बोलते हैं, करिकुलम विटाए शॉर्टकट में, या फिर रिज्यूम बोलते हैं। तो रिज्यूम या फिर curriculum vitae is a summary of person, एक इंसान की समरी, उसकी एबिलिटी, उसकी अचीवमेंट, चाहे वो एजुकेशनल हो, चाहे वो किसी खेल कूद से जुड़ा हो, ठीक है ना। Personal information of the applicant, उसमें आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन भी होती है। In way it clarify the complete information of the applicant, किसी भी इंसान की या फिर अप्लीकेंट की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है। अब content of a resume, resume में क्या-क्या इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। सोचो आपको फ्यूचर में, जो लोग आप लोग हो, आप लोग जब नौकरी करने जाओगे तो आपको फ्यूचर में अपना रिज्यूम बनाना होगा। तो आज आपको पता चलेगा कि कैसे बनाया जाता है। चलो देखो, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी, आपका नाम क्या है, एज क्या है, मेल होगी फीमेल हो, हाइट क्या है, वेट क्या है। दोस्तों हाइट वेट जो होता है ना, वो हाई क्या बोलते हैं रिज्यूम में नहीं होता। अगर आप ऐसी जगह पे आप आए गए जहाँ पे हाइट और वेट की जरूरत है, तभी वहाँ पे हाइट और वेट देना है, ठीक है ना, वरना हाई रिज्यूम में हाइट वेट देना कंपलसरी नहीं होता है। यहाँ पे सब बता दिया है, आपका रीजन क्या है, आपका धर्म क्या है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई क्या है, सब बताना होता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, क्या टेंथ से लेके आपका हाईएस्ट कितनी डिग्री सब बताना होता है। क्या आपकी कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है, क्या फिर आपको एडिशनल कोई लैंग्वेज आती है आपको, आपकी कोई सोशल सर्विस है, या फिर कोई आपकी स्पेशल ट्रिप है, कोई आपकी किताब पब्लिश हुई है, सब कुछ। आपका एक्सपीरियंस कितना है, आपने एक्सपीरियंस में कितना सीखा है, कितना टाइम काम किया है, कितने टाइम का एक्सपीरियंस है, ठीक है ना, आपकी हैबिट क्या है, आपकी हॉबी क्या है, एंड रेफरेंस, रेफरेंस मतलब आप कितने लोगों को जानते हो, ठीक है ना, कितने कुछ लोगों के नाम जिनको आप जानते हो जो कि उसी इंडस्ट्री में या फिर उसी जगह पे कहीं ना कहीं कुछ सम एमिनेंट पर्सन जो कि फेमस योग, ठीक है ना, या फिर फेमस मतलब कि जो एक अच्छी पोजीशन पे है, ठीक है ना, जिनको आप जानते हो उनका रेफरेंस देना पड़ता है, ठीक है। अब points to be considered for writing the resume, कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए रिज्यूम को लिखने के समय में कि वो बातें क्या-क्या हैं, चलो देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे पॉइंट से हम लोग डिस्कस करते हैं। All the information in self abstract should be given honesty, सारी इन्फॉर्मेशन ऑनेस्टी के साथ होनी चाहिए। The self abstract should be brief and possible, चीजें हो सके ब्रीफ में हो। The information should be such in reader is impress, ऐसा लिखो रिज्यूम ऐसा बनाओ कि पढ़ने वाला इंप्रेस हो जाए। Self abstract should be prepared very carefully, हर चीज को बहुत ध्यान से बनाओ। The language should be simple, language simple हो, क्लियर हो, ठीक है ना, okay. One should specifically mark in space, आपकी स्पेशल एबिलिटी क्या है उस बात को लिखो। The self abstract should not contain grammatical mistake नहीं होनी चाहिए आपकी, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। One should not describe one, अपनी वीकनेस नहीं लिखनी चाहिए कभी भी, okay. It is necessary to mention ठीक है। It is necessary to mention all the thing related to employment, आपको अपने एम्प्लॉयमेंट के बारे में, पुराने एम्प्लॉयमेंट के बारे में सब बताना चाहिए। The position for which the applicant applying company must be mention in the self stat, आप किस चीज़ के अप्लाई करें वो उसमें लिखा होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं एप्लीकेशन ऑफ फॉर जॉब, जब जॉब के हम लोग अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना। तो बट एप्लीकेशन फॉर जॉब, जब भी हम लोग जॉब के अप्लाई करते हैं तो हम लोग एप्लीकेशन देते हैं। ये अब एग्जाम में आपके पूछेगा नहीं कुछ भी, ठीक है ना, ओके। तो एक अच्छे एप्लीकेशन की क्या क्या खासियत होती है जो मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे good external appearance of the application is essential, it should be clear and creditable, ठीक है ना, कि सब कुछ क्लियर होना चाहिए। The language should be simple and easy, किसी भी एप्लीकेशन का लैंग्वेज सिंपल होना चाहिए। The message should be clear, आपका जो इन्फॉर्मेशन है मैसेज वो क्लियर और कंप्लीट होना चाहिए। Application should not be exceed one page, आपका एप्लीकेशन एक पेज से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। जो भी है आप अलग से इनक्लोजर कर दो, लगा दो। The application should be worded you and me style, ठीक है ना, okay. And in the application you must use a word like T, my, myself, ऐसे वर्ड इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है ना। हम, हमारा, ये सब इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कंटेंट ऑफ एप्लीकेशन, क्या क्या कंटेंट होते हैं, तो दोस्तों भैया ये सब पूछता नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आप चाहो तो देख सकते हो, ये देखो सीवी का है, ये सीवी बनाई गई है, ठीक है ना। नेम क्या है, एड्रेस क्या है, टेलीफोन क्या है, देखो सब बताया गया, एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है ना। एक कैसे सीवी बनती है, ये सब छोटी मोटी चीज़ें आप आराम से देख सकते हो। सीवी का एग्जाम्पल दिया गया, और देखो ये सब बताया गया है। एप्लीकेशन का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, ये देखो एप्लीकेशन का, ओके। तो ये सब आपके एग्जाम में पूछेगा नहीं, ठीक है ना। आप इसको मत इतना परेशान होना, आपको जितना पूछना था आपको ऊपर पूछ चुका है, ठीक है ना। तो ये आपका खत्म हो गया। अब दोस्तों आखिरी में जो टॉपिक आपका दिया हुआ है वो है रिपोर्ट, ठीक है ना। तो रिपोर्ट क्या है हम लोग इसको देखेंगे। वैसे तो यहाँ पे आपका टॉपिक यहाँ पे खत्म हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, तो बस अपना जो है नेक्स्ट पार्ट है, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.